अगज़ो कि करता हुग आप सब लोग बहुत खुर्ष और होस्वेंट देखे आज हमारा के सब्जेक्ट है वह बिजो बिस्टाइक जो की है लेकिन जब मैंने उस lecture को यूट्यूब पे अप्लोड गिया तो जहां पर हम लिखते हैं कौन सा यह lecture है तो lecture 4 मैंने वहां पर कर दी आता लेकिन बोड पर lecture 3 रिखा हुआ नहीं आता है वह actually lecture 4 था तो आपस में confused ना हुश्ट्रेंट्स तो lecture 1, lecture 2, lecture 3, lecture 4 जो की बेस्ट थे आपके types of function एक बिजर बेसिक जिसमें हमने lecture 1 से लेके 4 तक हमने जो है वो individual function के 4 type हमने complete कर लिये थे वो 4 type को पहुंचे थे numeric function, forward function, spin function और conversion function उसके वाद हमारे जो है यह individual function में दो प्रिकार्बरे function हो और रहते हैं भी dated time function और logic function इसको हम complete करेंगे, इसको complete करने के पाद strengths हमारा फ़राइगा user defined function फिर जो है हम उसको lecture 6 और 7 में हम उसको complete कर लेंगे, ठीक है तो हमको confused होने की ज़रूत नहीं है कल जो lecture जो अप्लोड हुआ था वो lecture 4 था, types of individual basic mean तो आज शुरू करते है date and time function, यह तो हमारा पादा function है, हमारे input function के अधर देकि date and time function में क्या है, strengths यह जब भी कभी हम इन functions का use करते हैं तो यह हम देकि और time है, लगतिस्वी format में हम time को print कराना चाह रहा है या समय को print कराना चाह रहा है उस format में print करते हैं तो हमारा हम बात करते है date function तो यह क्या काम करेगा? return the current date यह जो है current date को return करेगा, चीका स्कुमेंट्स और अगर हम बात करते है month function की तो यह क्या क्या करेगा? यह करेगा return the month in numeric form यह numeric form में करेकिस हमारो suppose एट हमने एक example लिया print month print month लेका, फिर्म लेका now तो यह कहना मतलब है कि अगरी जो month चल रहा है, अगरी जो month चल रहा है अगरा एक now function भी है, इसको मारक से use करते है, return the current date and time यह now कहां करता है, return the current date and time यहनिकि date और time दोनों आपकी एक साथ display करता है जो आप now function ले use करते है, फिर time function तो यह given time को return करता है ठीक, strides तो हमने date function, month function, now function, time function 4 function है, इसको month function का तो हमने एक्जाप पर लिये दिया, और बाकी की function जो बच्चे now कहते है वो यह print now करेंगे, तो जैसी हम now लिखेंगे और bracket को करेंगे तो output आएगा पांच एक दो जारबीस जो आज की date है, और 10 बच के बारा मिनट अट्थावन सेकेंड अम जो time show कर रहा है, ठीक है, फिर आप बात करते है date ही, तो print date, print date करेंगे, यह function होग है, तो print date करेंगे, date मैंने आप पता है क्यो date क्यों करता है, returns the current date, तो print date करेंगे तो पांच इक दो जारबीस को return करते गही है, यह output आ जाएगा time करेंगे, तो print time जो की शोग करेंगे, दस बज के, बारा मिनट, अठावन सेकेंड अम, नौ function कर रहा है, दोनों काम कर रहा है, date कर रहा था, print और जो भी कर रहा था, लेकर आप देखेंगे, आप जो है, month पहले आए, date बार में आई है, तो month date ही है, इस format में display होता है, ठीक ह अगर, जो कर function की value है true होगी, तो मतलब जो है, अगर पहलो, जो है, true होगी, तो true करेंगा, वनना वो इसको false return करेंगा, ठीक है, तो इसमें, मैंने 4 important function लिए है, ठीक है, जो बहुत important है, जो आपके exam में हर बार पूछे, जाते हैं, तो logical function में पहला में पहला है, is date, इस date क्या है, दो हम सही argument pass करेंगे, तो value हमारी वह सही, पास होके आएगी, जैसे मालो, मैंने examper that through spread या, sometimes push ती है, dim, data type में use कर ते, dim, myware, और mycheck, यह तो tag के, ते मैंने verbal, मैंने इहां पहला दिए, myware में घो पास करा दी 5,12, as a string across double quotes में लिया है, और माई चेक is equal to is date, अब इस date में क्य है यह देट सही फॉर्पेट में है तो क्या करेंगा रिटन कर देगा तो क्या करता है एसी बात करता है कि इस नुमेरिक क्या करता है कि वह नंबर है कि उसको चैक करता है तो इसे मालो वह तो करेगा अगर मालो 54 इस पेस्ट लेकर मार्ड कर लिए मैं लिए तो मालो है पर जो है वो false return आ जाएगा पर यह जो है वो numeric नहीं को कि इस numeric क्या काम करता है numeric कोई नहीं return करता है ठीक है तो अगर numeric value में लेगी तो करते ही return return नहीं करेगा फिर है हमारा is null is null बहुत important है यह काम करता है कि to determine if a variable contains a null अगर यह variable क्या हो और null बहुत तो null value को जो है वो return करेगा जैसके हम इसको एक example के दूसर मैंने कोश्क करते हैं dim my where my check तो हमने फ़र कर दिये dim और my check को मैंने कर दिया is null को अब यह बहुत important है को my check में मैंने is null मैं my where को मैंने is null कर देगा तो कि मैंने यहां पर my where को मैंने is null कर देगा तो कि मैंने my where को मैं को यहां पर यहां पर इस null कराएंगे तो यहां पर जो है इस null को मैंने जाएं कराएंगे my where variable से यहां पर इसको return लेगा कि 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 उसके बाद हो sprint मैंने फिर यहां पर इस is empty is empty नाम का function और लिया है example में तो यह का काम करता है to determine whether variable has been initialized कि वह value में उसमें वह value है कि नहीं है वह value कि इसलाज हो रहे है कि नहीं हो रही है वह check करने काम आता है अब जैसे मार्णों मैंने यहां पर नहीं dim my where my check ठीक है दो value मैंने लिये उसको my check is empty my where अब दो यहां पर सबसे क्योंकि यह क्या करेगा कि इसलीए is empty my where यह true आजाया यह जो है इसको in-smass करने क्या कर रहा है तुसरी है true आजाएगा अब जैसे मार्णों suppose that मार्णों मैं my where में null ascent करा रहते तो हम मैंने अब मैंने कहा किया my where मैंने null ascent करा दिया अब यह empty नहीं है विकास्माइ विर में null आचुका है अब यह इसको in-between नहीं अब यह इसको in-check कर वह तो false रहेगा क्यों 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 प्रू इसी नहीं करेंगा प्रू इसी नहीं करेंगा पॉस्पार मैं पड़ा हुआ है इसी लिए वह इसको false कर बिदुकि तो कि इंपटी वैलो जब देगे तब उसमें कोई इसको वैलो नहीं मिलेगी जब उड़ा खाली होगा तरहीं वो उसको असान करेगा तो यहां वजगा true, यहां जगा false मैंने आप माइदिल में लिया तो आप माइदिल आप दिल माइब यहां पे ले सकते हैं ठीक है मैंने सीधे माइब करती हा है तो यह बहुत ही important example अभी हमने students complete किये lecture 5 tabs of function in visual basic में ठीक है इसमें हमने data type function पर date function, month function, now function, time function ठीक है और हमारे logic function में is date, is numeralit, is num, और is impity यह हमने 4 तो आज हमारा interval function जो है tabs of function in visual basic में हमारा complete होता है और lecture 6 और 7 में फिर जो हम user defined function हम लेके आएंगे जो हम इसको complete करेंगे ठीक है तो जब भी कभी आप screen lecture लेक्टर को यहीं बोलता हूं कि आप जब भी लेक्टर को देखें तो लेक्टर को देखें तो लेक्टर को देखते समय अपने mobile की बैटनेस को बढ़ाएं दूसरे क्या है और इतनी रखें कि जिससे आपकी आँखें पे उसका फरकना पड़ें दूसरा है आपने mobile के फिल्गों लेंडर करें तीसरा यूट्यूब पर जो इसको वीडियो की क्वाल्टी है उसको 360-480 की स्रेट करें ताभी बोर्ट में जो कुछ भी रिखा गिया है उसको आप खीक से देखें मोड करें और नोड करके आप मंदबजब ने नोड़्स मनाएं और टाइम पर इसको कम्पीट करें बहुत इपोड़ेट है यह आपके आपके एक्जाम में हरुआ आरा है ठीक है थैंक्यू बेरी बच्च